यदि आपकी परीक्षा सोशोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र की कल या परसों या फिर आने वाले दिनों में होने वाली है तो आपकी किस्मत बहुत ही बढ़िया, क्योंकि आपने सही वीडियो पे क्लिक किया और सही वीडियो को देखने आए हैं, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई अन्य वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ना यहाँ की वीडियो, वो वीडियो देख लो, ये वीडियो देख लो, ये क्वेश्चन तैयार कर लो, यहाँ भागो, आपको कहीं पर आपको भागने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पूरा का पूरा यहाँ पर आप लोगों को कॉम्बो पैक एक तरीके से मिलने वाला है, यानी कि पूरा का पूरा combine most important question answer जो पिछले सालों में कई बार प्रश्न परीक्षा में रिपीटेड है उसके क्वेश्चन आंसर इस वीडियो में हम आपने समाहित किया है। एक तरीके से ये वीडियो समाजशास्त्र यानी सोशोलॉजी की महासंग्राम होने वाली है, रामबाण होने वाली है। जो भी हमारे BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं, जिनको 2023, 24, 25 यानी कभी भी पेपर देना उनको, उनके लिए बहुत ही ज़रूरी है। यदि एंड तक देख लेते हैं इस वीडियो को तो मैं गारंटी ले रहा हूं कि आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता और एक भी ऐसा प्रश्न नहीं देखने को मिलेगा जो इस वीडियो से बाहर का आएगा। सभी प्रश्न इसी वीडियो पे आएंगे आपकी परीक्षा में। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। हम इस मतलब वीडियो में एक मॉडल पेपर क्वेश्चन भी पेपर प्रस्तुत किए हैं कि किस प्रकार का मॉडल पेपर आएगा आपकी परीक्षा में और कौन-कौन से ऐसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर हैं जो आपकी परीक्षा में इस बार आने की उम्मीद है, वो भी मैंने तैयार कर लिया है विथ पीडीएफ सहित। लेकिन पहले जान लीजिए कि कौन-कौन से ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो कि आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। आपको कोई भी यूट्यूब पर ऐसा एक भी इंसान नहीं होगा जो आपको पीडीएफ सहित और आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएगा, इस, इस तरह की गारंटी लेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। माना कि हमने थोड़ी देर आप लोगों का टाइम जरूर लिया होगा, फालतू की बकवास आपको लगा होगा, लेकिन इन्फॉर्मेटिव बात की है, ठीक है। चलिए आते हैं मेन मुद्दे पे। सबसे पहले आप देख लीजिए कुछ इसी प्रकार का आपका पेपर होगा। BA 1st semester का सोशियोलॉजी सब्जेक्ट लिखा होगा, प्रश्न पत्र का नाम introduction to basic concept of sociology लिखा होगा, पूर्णांक 75 नंबर का होगा। अति लघुत्तरीय क्वेश्चन आपको इसी प्रकार देखने को मिलेंगे। समाजशास्त्र किसे कहते हैं, समाज की परिभाषा बताइए, समिति क्या यानी कि एसोसिएशन क्या होता है, ठीक है, परिवार की परिभाषा बताइए, ठीक है, विवाह की परिभाषा बताइए, विवाह क्या होता है, संस्कृति क्या होती है, कल्चर, सहयोग, इन सभी प्रश्नों के जो उत्तर हैं आगे हमने पीडीएफ इन सभी मतलब पूरे के पूरे मॉडल पेपर को सॉल्व करके सभी का उत्तर मैंने आगे समाहित किया जो कि आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। सहयोग, ठीक है, परिस्थिति, ये सारे क्वेश्चन जो हैं ये आपके परीक्षा में कई बार रिपीटेड हैं, ठीक है, और इस बार भी आपके एग्जामिनेशन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और भूमिका क्या है, सामाजिक, सामाजिक स्तरीकरण क्या है, ठीक है, इनमें से मैं आपको बता दूं जो आपकी परीक्षा में इस बार आने के 99% चांस है, ठीक है। सामाजिक स्तरीकरण ये आने की पूरी की पूरी उम्मीद है, ठीक है, परिस्थिति पूरी की पूरी उम्मीद है आने की, ठीक है। और अगला प्रश्न जो है वो कल्चर यानी कि संस्कृत से जुड़ा क्वेश्चन पक्का आएगा, विवाह पे संबंधित क्वेश्चन पक्का आएगा, परिवार से संबंधित पक्का प्रश्न आएगा ही आएगा, ठीक है। समाज और समाजशास्त्र इन दोनों से जुड़ा प्रश्न आएगा ही आएगा गारंटी के साथ, ठीक है।
चाहे अति में आए, चाहे लघु में आए, चाहे दीर्घ में आए, आएगा जरूर, ठीक है। लघु उत्तरीय में आपको इस प्रकार के प्रश्न देखने को मिलेंगे। समाजशास्त्र की परिभाषा दीजिए तथा इसके विषय क्षेत्र का वर्णन कीजिए, बहुत ही पॉपुलर, कई बार परीक्षा में रिपीटेड क्वेश्चन पक्का फंसेगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि इतिहास एवं समाजशास्त्र के मध्य संबंध बताइए या फिर समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र के बीच संबंध बताइए, ठीक है। समाजशास्त्र और मानव शास्त्र के बीच संबंध बताइए, ठीक है। अर्थशास्त्र के बीच संबंध बताइए। इसी तरह जितने भी शास्त्र हैं उनसे मध्य अंतर और संबंध आएगा पक्का है, ठीक है। हर बार आता, कभी भी ये छूटता नहीं है, ठीक है। और समुदाय की परिभाषा, समुदाय किसे कहते हैं, इस प्रकार इस प्रकार का प्रश्न देखने को मिलेगा। परिवार की परिभाषा, किस परिवार की परिभाषा दीजिए, परिवार की क्या विशेषताएं होती हैं, ज्वाइंट फैमिली जिसको आप लोग बोलते हैं, संयुक्त परिवार, ये प्रश्न कई बार आ चुका है। संस्कृति एवं सभ्यता, ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, लेकिन आता जरूर है। सामाजिक संरचना तो कि हमेशा रिपीट होता ही होता है, गारंटी वाला क्वेश्चन है, फंसेगा पक्का। ये भी प्रश्न का उत्तर अभी आपको आगे हमने प्रस्तुत किया, वो भी मिल जाएगा वहाँ पर, ठीक है। कोई हम हवा हवाई में बात नहीं कर रहे हैं, हमने वादा किया है, जिस भी में हमने गारंटी लेते हैं, वादा करते हैं, उसमें हम प्रूव करके दिखाते हैं। अगर आपको विश्वास नहीं होगा तो आप लोग कमेंट में गालियाँ कुछ भी लिख दीजिएगा, मुझे एक्सेप्ट, हम इसे एक्सेप्ट करेंगे, लेकिन पहले मेरे द्वारा बताए गए क्वेश्चन और जो उत्तर है उनको तैयार करके जाइए, वो पेपर देकर आइए, ठीक है। आपको खुद ही पता चल जाएगा कितना हम आप लोगों के लिए, कितना हम आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न प्रस्तुत किए, और वही आएगा, देख लीजिएगा चाहे आप लोग, ठीक है। सामाजिक गतिशीलता हमेशा आने वाला क्वेश्चन, कभी भी ये हटता नहीं, हमेशा आता, वो चाहे लघु में आए चाहे दीर्घ में आए, आता जरूर है, ठीक है। अब आपको अगला पैटर्न देखने को मिलेगा दीर्घ उत्तरीय का। दीर्घ उत्तरीय में ये क्वेश्चन समाजशास्त्र के वैज्ञानिक प्रकृति, ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता। समाज की परिभाषा जो कि समाज की विशेषताएं, ये तो रिपीटेड भैया, यही तो आपके पेपर और प्रश्न पत्र का नाम और सब्जेक्ट का नाम है, तो इससे जुड़े प्रश्न नहीं आएंगे तो कहाँ पे आएंगे। सिंपल सा दिमाग लगाइए भैया, समाजशास्त्र और समाज से जुड़े तो क्वेश्चन पक्का आएंगे। विवाह का अर्थ है, ठीक है, हिंदू विवाह के बारे में आएगा, विवाह के बारे में आएगा, विवाह के क्या उद्देश्य हैं, ठीक है, ये सही तरीके के प्रश्न देखने को मिलेंगे। सामाजिक स्तरीकरण जो कि कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, ये भी हाई लेवल का कई बार आ चुका है। तो इस प्रकार आपको मॉडल पेपर देखने को मिलेगा। अब हम आ जाते हैं जो जो ये प्रश्न है इन सभी के उत्तर की ओर, और, और इसके अलावा और भी जो आपके परीक्षा के लिए वांटेड क्वेश्चन है वो हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। पहला प्रश्न है भैया कि समाजशास्त्र क्या है, समाजशास्त्र की परिभाषा बताइए, उसका उत्तर, ठीक है। समाजशास्त्र समाज का ही एक विज्ञान है, वह एक नवीन सामाजिक विज्ञान है। इस विज्ञान के द्वारा मानव समाज या सामाजिक जीवन का वैज्ञानिक पद से अध्ययन किया जाता है। शाब्दिक अर्थ की दृष्टि से यदि देखा जाए तो समाजशास्त्र दो शब्दों से मिलकर बना है, यानी कि समाजशास्त्र जो होता है इसमें समा, ठीक है, समाजशास्त्र जो है समाज का ही एक विज्ञान है, ठीक है। इसमें क्या होता है, एक नवीन मतलब कि समाजशास्त्र एक नवीन विज्ञान है। अन्य जो हमारे शास्त्र हैं जैसे कि अर्थशास्त्र और भी मानव शास्त्र, इन सभी से ये बहुत ही लेटेस्ट है समाजशास्त्र, ठीक है। इनसे के बाद में बहुत अभी जल्द ही आया है, ठीक है। और इसमें ये होता है मतलब कि जो समा मानव होता है या फिर समाज होता है, उस सभी चीज़ों का अध्ययन किया जाता है। यानी कि मान लीजिए कोई समाज है, आप जिस भी समाज में रहते हो, जिस भी सोसाइटी में आप लोग रहते हो, शहर में रह रहे हैं, गाँव गाँव में रह रहे हैं, वहाँ का जो जीवन है, वहाँ की जो रीति रिवाज है, वहाँ का जो कल्चर है, उसके बारे में एक वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन करना कि लोग क्या कर रहे हैं, कैसे रहते हैं, कैसे रहन सहन है और क्या क्या करते हैं, क्या नहीं करते हैं, और वहाँ का रीति रिवाज, कल्चर कैसे, सिस्टम कैसे, उसी का मतलब कि एक स्टेप बाय बेसिक से एक दो तीन मतलब कि धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप अध्ययन करना ही समाजशास्त्र होता है, ठीक है। सिंपल सा अर्थ है। और समाजशास्त्र दो शब्दों से मिलकर बना है, ठीक है। पहला है जो कि समाज, ठीक है, समाजशास्त्र में पहला अर्थ है समाज, जिसको इंग्लिश में सोसाइटी बोलते हैं, और दूसरा शब्द है शास्त्र, जिसको इंग्लिश में साइंस बोलते हैं, ठीक है। इसको इक्वल करेंगे तो भैया समाजशास्त्र आ जाएगा, ठीक है। और समाजशास्त्र अंग्रेजी भाषा के सोशियोलॉजी शब्द का हिंदी रूपांतरण है, ये आप लोग जानते ही हैं। सोशियोलॉजी शब्द दो शब्दों के योग से बना, जिसमें पहला शब्द सोशियस है, लैटिन भाषा से है, दूसरा शब्द लोगस है, जो कि ग्रीक भाषा से लिया गया है, ठीक है। इसी तरह आप इसकी परिभाषा तैयार कर लेंगे, बहुत ही पॉपुलर अर्थ तैयार कर लेंगे, बहुत ही हाई लेवल का, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। समाजशास्त्र की परिभाषा तैयार कर लेंगे। समाजशास्त्र की परिभाषा अलग-अलग विद्वानों के अनुसार अलग-अलग है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे, ओके। और ध्यान रखेंगे अगला जो हम आपको क्वेश्चन बताने जा रहे हैं ये भी काफ़ी हेल्पफुल है, यानी कि समाज जो है वो वैज्ञानिक पद्धति नहीं, जो वैज्ञानिक पद्धति की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं समाज के, समाज जो है उसको लेकर, ठीक है, क्या विशेषताएं। तो पहली अवलोकन है, समानवीकरण है, वैज्ञानिक प्रवृत्ति है, धैर्य है, जिज्ञासा है, सत्यापन तथा वर्गीकरण है, भविष्यवाणी है। ये सब कुछ वैज्ञानिक पद्धति की प्रमुख विशेषताएं, कुछ कुछ मेन चीज़ें हैं जो कि आपको बताया गया है, ठीक है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है भी ये। समाजशास्त्र का अध्ययन क्षेत्र बताइए, यानी कि समाजशास्त्र जहाँ जहाँ पर अध्ययन हो, जहाँ जहाँ पर किया जाता है उस क्षेत्रों के नाम बताइए, ठीक है। तो इस क्षेत्र में मतलब कि विषय के क्षेत्र में बहुत सारे क्षेत्र आ जाएंगे, ठीक है। कहाँ कहाँ पर समाजशास्त्र का अध्ययन किया जाता है उन क्षेत्रों के बारे में बताइए, ठीक है, ऐसा प्रश्न कह रहा है, ठीक है। तो समाज शास्त्र के विषय क्षेत्र के विषय में विद्वानों के मतों को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है। पहला है स्वरूपात्मक यथारूपेण विशेषात्मक संप्रदाय और दूसरा है समन्वयात्मक संप्रदाय, ठीक है। आप इन दोनों के बारे में पढ़ लेंगे। बेसिक क्वेश्चन है, बहुत सारे क्वेश्चन है, लेकिन हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट कराने का काम करेंगे इस वीडियो में, ताकि आप अच्छे से एग्जाम की तैयारी करके जा सके, ठीक है। और मुझे पूरा भरोसा है कि अगर आप मेरे द्वारा फॉलो करके के क्वेश्चन अच्छे तैयार करते तो माई का लाल कोई भी नहीं दुनिया में ऐसा जो आपको फेल कर सके, यहाँ तक कि हम गारंटी ले रहे हैं, ठीक है।
समा, अब ये प्रश्न कई बार परीक्षा में फंस चुका है कि समाजशास्त्र की उत्पत्ति कैसे हुई, शुरुआत कैसे हुई, तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे कि समाजशास्त्र की उत्पत्ति का श्रेय फ्रांस के दार्शनिक अगस्त काम्टे को जाता है। अगर आपको नहीं पता है कि फादर ऑफ सोशोलॉजी कौन है तो जान लीजिए father of sociology Auguste Comte हैं, जो कि फ्रांस के हैं, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे। सबसे पहले उत्पत्ति शुरुआत जो है अगस्त काम्टे के द्वारा ही की गई थी समाजशास्त्र की, ठीक है, जिन्होंने सर्वप्रथम 1838 में सर्वप्रथम सोशोलॉजी शब्द का प्रयोग किया था। यानी कि सबसे पहले अगस्त जो काम्टे हैं, जो कि फ्रांस के विद्वान हैं, इन्होंने 1838 में सोशोलॉजी शब्द का यूज किया था, प्रयोग किया था, ठीक है। अतः काम्टे यानी अगस्त काम्टे को समाजशास्त्र का पिता कहा जाता है, यानी कि फादर ऑफ सोशोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। समाजशास्त्र के विकास की प्रथम अवस्था यूरोप से शुरू हुई, यानी कि आपके जो भारत है इसमें डायरेक्ट समाजशास्त्र की शुरुआत नहीं हुई, इसकी जो शुरुआत है वो पहले दूसरे देशों में थी, उसके बाद धीरे धीरे करके भारत में आई है, ठीक है। तो वही बताया जा रहा है समाजशास्त्र के विकास की प्रथम अवस्था जो शुरुआत है वो यूरोप से हुई है, ठीक है। आज सामाजिक जीवन के बारे में व्यवस्थित ढंग से सोचने का प्रयास यूरोप के यूनानी जो दार्शनिक है, विद्वान है प्लेटो तथा उनके शिष्य अरस्तु को जाता है, ठीक है। इसमें यूरोप के दो प्रमुख विद्वान थे प्लेटो, ठीक है। इन्होंने भी समाज, जो सामाजिक जीवन होता है उसके बारे में अध्ययन किया, एक व्यवस्थित ढंग से जीवन इंसान कैसे यापन कर सकता है उसके बारे में सोचा, समझा, अध्ययन किया, ठीक है। और उसमें उनके शिष्य का भी बहुत ही योगदान रहा अरस्तु का, ठीक है। अगस्त काम्टे ने समाज से संबंधित अध्ययन को सर्वप्रथम सामाजिक भौतिकी यानी कि सोशोलॉजी फिजिक्स के नाम से पुकारा। याद रखेंगे जो समाजशास्त्र आज आप नाम जानते हैं ये पहले हिंदी में सामाजिक भौतिकी था और इंग्लिश में सोशोलॉजी फिजिक्स के नाम से पुकारा गया था, ठीक है। बाद में समाजशास्त्र नाम आया है। और वहाँ पर अगला पॉइंट है कि समाजशास्त्र में हर्बर्ट स्पेंसर 1820 से 1903 तक मैक्स वेबर का नाम विशेष रूप से प्रसिद्ध रहा है। इसी प्रकार आप आगे पूरी परिभाषा दी गई इसके बारे में पढ़ लेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है भाई। आप समाजशास्त्र की परीक्षा देने जा रहे हैं सोशोलॉजी की, तो आपको पता होना चाहिए कि समाजशास्त्र की शुरुआत कैसे हुई और इसकी शुरुआत किसने की है, इसकी शुरुआत कब हुई, ठीक है। इन सभी बेसिक पॉइंट को आपको जानना चाहिए। और समाजशास्त्र की उत्पत्ति हुई तो इसमें किस चीज़ के बारे में बताया गया है कि भैया समाजशास्त्र की उत्पत्ति का उद्देश्य क्या था। तो समाजशास्त्र की उत्पत्ति का उद्देश्य यही था कि जो आम जन लोग हैं, जो समाज में लोग रह रहे हैं, उनके जीवन के बारे में एक व्यवस्थित ढंग से सोचने और उनके जीवन के चीज़ों को अध्ययन करने का एक प्रक्रिया बनाया गया, ठीक है। एक मेन उद्देश्य रखा गया, उसी में समाजशास्त्र का नाम दिया गया, ठीक है। तो इसमें इसी का अध्ययन किया जाता है, ठीक है, समाजशास्त्र में। ओके, समाजशास्त्र की विषय वस्तु बताइए, ठीक है।
तो ये भी कभी कदार आने वाला क्वेश्चन हमेशा नहीं आता, जो कि आप पढ़ लेंगे, ठीक है, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता। समाज की परिभाषा जो कि आपको जानना चाहिए, समाजशास्त्र और समाज दोनों अलग अलग चीज़ है, इस बात को ध्यान रखेंगे, भले ही दोनों सिमिलर है लेकिन हैं अलग अलग और दोनों की परिभाषा भी अलग अलग है, ठीक है। और समाजशास्त्र की परिभाषा जो है वो एक प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है एम गिन्सबर्ग। इन्होंने कहा, समाज को परिभाषित करते हुए उन्होंने लिखा कि समाज व्यक्तियों का संकलन है जो अनेक संबंधों और व्यवहार की विधियों द्वारा संगठित है। समाज जो है वो व्यक्तियों का ग्रुप है, एक तरीके से बोल सकते हैं, कलेक्शन है, संकलन है, जो अनेक संबंध और व्यवहारों की विधियों द्वारा एक दूसरे से संगठित और जुड़ा होता है। हमारा संबंध हमारे मौसा हैं, चाचा हैं, दादा हैं, पापा हैं, ठीक है, मॉम है, या फिर हमारे पूर्व पूर्वज जो हमारे लोग हैं, हमारे दोस्त हैं, यार हैं, ठीक है, इन सभी का एक संगठित ग्रुप होता है, ठीक है, तथा उन व्यक्तियों से भिन्न है जो इस प्रकार के संबंधों द्वारा बंधे नहीं हैं, ठीक है। और अगली परिभाषा ई बी, ठीक है, राइटोर ने लिखा है, जो कि आपको पढ़ लेना है। आपको जो भी परिभाषा लगे, जो भी आप समझ पाए वो तैयार कर लेंगे। कुल मिला के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण नहीं, इसको इग्नोर कर सकते, ये आता नहीं, ठीक है, फिलहाल, लेकिन कभी कदार पूछा जा चुका है इसलिए मैंने इंक्लूड कर दिया है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि क्या गांव एक समुदाय है? ये प्रश्न हमेशा नहीं आता लेकिन कभी कदार रिपीट हो जाता है, ठीक है। तो इस पर गांव से जुड़ा क्वेश्चन फंसेगा जरूर, ठीक है। और गांव के बारे में आप जानते ही हैं, गांव की परिभाषा, गांव के समुदाय के बारे में अच्छे से लिख देंगे, ठीक है, कोई मुझे इसमें ज़्यादा एक्सप्लेन करने की आवश्यकता नहीं। अगला प्रश्न है भैया, समाज की क्या क्वालिटी है, क्या विशेषताएं हैं, क्या फीचर्स हैं, वो आपको बताना है, यानी कि क्या कुछ अलग चीज़ है, क्या विशेष है समाज में। तो समाज सामाजिक संबंधों का जाल है, पहले तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसी तरह और भी बहुत सारी विशेषताएं जो कि आपको तैयार कर लेना। हेल्पफुल क्वेश्चन हमेशा नहीं आता, कभी कदार रिपीट होता है। समुदाय की परिभाषा, ये मैंने जब जब देखा है प्रश्न तब तब फंसा है, ठीक है। तो समुदाय के बारे में पढ़ लेंगे और समुदाय और समाज में दोनों में डिफरेंस भी पढ़ लेंगे, ये पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है, ओके। समुदाय और समिति, ये भी कभी कदार आने वाला क्वेश्चन है, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट कटघरे का क्वेश्चन है, ठीक है। कभी कदार आता है लेकिन बहुत ही टॉप लेवल का, इस बात की तो हम इसकी तारीफ करेंगे इस क्वेश्चन की, ठीक है, ओके। बहुत ही सिंपल भाषा में, आसान भाषा में हमने उत्तर प्रस्तुत किया। संस्था भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। संस्था के कुछ लक्षण हैं, संस्था के कुछ कार्य हैं, ये आप बेसिक हैं, क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, ठीक है। संस्था किसे कहते हैं, ठीक है, तो संस्था सामाजिक नियमों तथा कार्य प्रणालियों की वह या फिर उस व्यवस्था का नाम है जो सामाजिक मूल्यों के अनुसार व्यक्तियों को अपने उद्देश्य पूरा करने की अनुमति देता है। मतलब कि किसी भी व्यक्ति का उद्देश्य ये है कि भैया हो हमारा, हम मतलब कि एग्जाम्पल, एग्जाम्पल लेकर समझते हैं, ठीक है, कि संस्था के माध्यम से किसी भी इंसान या व्यक्ति के उद्देश्य की पूर्ति की अनुमति दी जाती है। मान लीजिए कि आप ये चाह रहे हैं, जैसे कि इस समय यूपी, ठीक है, एसआई यूपी कांस्टेबल की भर्ती आई, तो यूपी एसआई में भैया कंप्यूटर मांगे, ठीक है, कंप्यूटर मतलब ओ लेवल मांगे, ठीक है। तो आप क्या संस्था के माध्यम से आप किसी भी चीज़ की जो उद्देश्य आपकी है उसको पूरा करते सकते हैं, ठीक है। तो उसमें संस्था कंप्यूटर हो गई, कंप्यूटर संस्थान हो गया जहाँ पर बहुत सारे पढ़ने आते हैं बच्चे, ठीक है। तो आपका उद्देश्य क्या है? आपका उद्देश्य ये कि भैया हमारा एक कंप्यूटर कोर्स हो जो कि हमारे आगे फ्यूचर में काम आए, ठीक है। तो आपका उद्देश्य क्या है कि आप हम डिप्लोमा कर लें, कहाँ से? संस्था से, ठीक है। तो संस्था के माध्यम से, ठीक है, किसी भी उद्देश्य की पूरा करने की अनुमति दी जाती है। कहाँ पे दी जाती है? अगर मान लीजिए आपको ओ लेवल करना है या फिर आपको कंप्यूटर कोर्स करना है, ठीक है, किसी भी नौकरी के लिए, किसी भी चीज़ के लिए, तो आप कहाँ जाएंगे? संस्था जाएंगे। तो कहाँ पे उद्देश्य आपका पूरा हो रहा है? संस्था पे हो रहा है ना। तो इस प्रकार आप यहाँ से लिखेंगे, ठीक है। अगला परिवार जो कि पॉपुलर क्वेश्चन है, सबसे पहले तो आपको परिवार की परिभाषा तैयार कर लेना, फिर संयुक्त परिवार किसे कहते हैं ये तैयार कर लेना। संयुक्त परिवार का मतलब जॉइंट फैमिली, जहाँ पर आपके तीन या तीन से अधिक पीढ़ियों के जो लोग हैं वो एक साथ रहते हों, ठीक है, और उनका घर और निवास एक ही हो, एक ही में खाना बनता हो, एक ही संपत्ति समूह ही मतलब संपत्ति हो, ठीक है, एक ही रसोई हो और भोजन एक साथ करते हो, पूजा में एक, एक साथ भाग लेते हो, मंदिर हो एक, ठीक है, ठीक है, और नातेदारी व्यवस्था में सब लोग एक दूसरे से अच्छे से व्यवहार करेंगे। जो, जो कि जो मान लीजिए कि आपके पापा के रिश्तेदारी है, ठीक है, आपके पापा के मामा है, तो वही आप उनसे उसी तरह भेदभाव करें, आप बच्चे हो गए उनके तो वो भी उनसे उसी तरह भेदभाव करें, ठीक है। तो ये हो जाता है एक तरीके से, ठीक है। तो वही बताया गया संयुक्त परिवार का मतलब ये हुआ कि दो तीन या तीन से अधिक पीढ़ियों के लोग एक साथ रहते हो और उनकी जो रीत रिवाज है, रहन सहन, खान पीन, पूजा पाठ, संपत्ति सब एक ही हो, ठीक है। हमारे जानकारी में एक फैमिली ऐसी, उनके घर में पता है आप लोग कितने लोग हैं, एक ही घर है और एक ही में खाना बनता है, ठीक है। लेकिन उनके घर में करीब करीब मुझे जानकारी है कि तीस से पैंतीस लोग हैं, ठीक है। अब तीस से पैंतीस लोग को आप लोग समझ सकते हैं कि कितना बड़ा खाना बनाने का पूरा शेड्यूल, सब्जियां लाना, ठीक है, कोई प्रोग्राम, एक तरीके वहाँ से हमेशा प्रोग्राम रहता भैया। भाई तीस पैंतीस लोगों का खाना बनेगा और एक साथ रहते हैं, एक वो सब सबके यहाँ भाई जॉइंट फैमिली आज के समय में एक साथ रह पाना इम्पॉसिबल। जॉइंट जॉइंट फैमिली बहुत ही कम आपको देखने को मिलती होंगी, ठीक है, आप सभी को मालूम अच्छे से ये प्रश्न आता है, ठीक है। विवाह किसे कहते हैं, हिंदू विवाह के बारे में बताइए, ठीक है, विवाह का उद्देश्य क्या होता है, ये सब आपको तैयार कर लेना। प्रश्न आपके समस्त है, बिल्कुल सिंपल भाषा में उत्तर भी है और विशेष की कुछ विशेषताएं हैं जो कि आपको पढ़ लेना है, कोई हार्ड लेवल का क्वेश्चन नहीं, बिल्कुल सिंपल भाषा में, ठीक है, ओके। हिंदू धर्म में विवाह के उद्देश्य क्या हैं, ठीक है, तो कुछ उद्देश्य है जिसकी आपको जानना, जैसे कि यौन संबंधी इच्छाओं की पूर्ति करना, आर्थिक सहयोग, बच्चों का पालन पोषण, ये कुछ होते हैं हिंदू विवाह के उद्देश्य, ठीक है। अगला भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है भैया, शिक्षा का उद्देश्य क्या है। शिक्षा के माध्यम से आप भाषा सीखते हैं, लिखना सीखते हैं, बोलना सीखते हैं, गणित का ज्ञान आपको मिलता है, आप जो रीति रिवाज के बारे में जानते हैं, आपकी जो कल्चर है उसके बारे में ज्ञान प्रदान होता है, बच्चों के सामाजिक अनुकूल की जो क्षमता यानी कि जो माइंड की जो कैपेसिटी है वो बढ़ती है, ठीक है। सोचने समझने की शिक्षा, सोचने समझने की जो अ, इच्छा या भी जो कैपेसिटी है या फिर ठीक है जो वृद्धि वो बढ़ती है, ठीक है, संस्कृत में सुधार एवं वृद्धि भी होती है, ठीक है, ये सब होते हैं शिक्षा के उद्देश्य, इनके माध्यम से पूरा किया जा सकता है। शिक्षा का यही उद्देश्य होता है कि भैया कोई भी बच्चा है वो बोलना नहीं जानता, सीख लिखना नहीं जानता, तो उनको अच्छे से पढ़ाना समझाना और एक अच्छा इंसान या फिर अच्छा बच्चा साबित करना। और शिक्षा क्या है इसके बारे में तैयार कर लेंगे, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ओके, ये सामाजिक प्रक्रिया बहुत कम आता है, हमेशा नहीं आता है, आप इग्नोर भी कर सकते हैं इस प्रश्न को, ठीक है। अगला कि सामाजिक जीवन में सहयोग भी इतना महत्वपूर्ण नहीं, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। संघर्ष करते भी कभी कदार आता, पढ़ पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ओके। अगला कि संघर्ष और प्रतिस्पर्धा, ये ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये फंस गया, मतलब कि हमेशा नहीं फंसता लेकिन ज़्यादातर ये फंस जाता है प्रश्न। संघर्ष और प्रतिस्पर्धा में आपको परिभाषा और दोनों पे डिफरेंस तैयार कर लेना है, ठीक है, ओके। फतमीकरण ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। मानव जीवन में सामाजिक मूल्यों का महत्व ये कभी कदार फंस जाता है, तो इसको याद रखेंगे, ठीक है। कुछ सामाजिक महत्व है, जैसे कि पहला है सामाजिक मूल्य समाज में एक रूपता उत्पन्न करते हैं, और दूसरा जो महत्व है वो व्यक्ति के व्यवहार एवं प्रगति के लिए सामाजिक मूल्य महत्वपूर्ण होते हैं, ये दूसरा महत्व हो गया। तीसरा है कि सामाजिक मूल्य भौतिक संस्कृति का महत्व बढ़ाते हैं, ये तीसरा महत्व हो गया। चौथा, सामाजिक मूल्य सामाजिक भूमिकाओं का निर्देशन करते हैं। ये कुछ महत्व हैं जो कि आपको बेसिक याद कर लेना है, ठीक है, माइंड में रख लेना है, ठीक है। ये भी उसी तरह का क्वेश्चन है, मतलब कि इनमें से एक प्रश्न फंसेगा, ठीक है, दोनों में नहीं फंसेंगे, एक फंसेगा। सामाजिक गतिशीलता जो कि मैंने आपको रट रट के बताया कि भैया ये प्रश्न फंसेगा ही फंसेगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि समाज से आप क्या समझते हैं, समाजशास्त्र की परिभाषा दीजिए, ठीक है। ऐसा प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे आपकी परीक्षा में, ठीक है। ये आपको दीर्घ उत्तर और लघु उत्तर में ज़्यादा देखने को मिलेंगे, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर मैंने डिटेल में तैयार किया है ताकि आप लोग अच्छे से तैयार कर सकें, ओके। ओके, ये पूरा का पूरा एक ही क्वेश्चन है, ठीक है। और अगला आ जाएगा भैया समाज समाजशास्त्र तथा अर्थशास्त्र में डिफरेंस बताइए, समाजशास्त्र और सम अर्थशास्त्र में संबंध क्या है, ठीक है, और इतिहास में संबंध क्या है, ये आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे पक्का, ठीक है। समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र, इतिहास, मानव शास्त्र, ठीक है, इन सभी में संबंध और अंतर को लेकर एक प्रश्न फंसेगा, ये इसकी तो हम हंड्रेड परसेंट गारंटी ले रहे हैं, एक सौ एक परसेंट, दो सौ परसेंट तक की गारंटी ले रहे हैं, ठीक है, ओके। देखिए अगला प्रश्न आप लोगों के समस्त प्रस्तुत है, वही वाला, ठीक है। देखिए वहाँ पर समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र में संबंध था और यहाँ पर समाजशास्त्र, मानवशास्त्र तथा राजनीति शास्त्र में संबंध, इनमें से एक प्रश्न फंसेगा, तय है, ये तो हमेशा आता है, ठीक है। समाज को परिभाषित कीजिए और समाज की परिभाषा, ठीक है, ये आपको दीर्घ उत्तरीय टाइप और लघु उत्तरीय में देखने को मिलेंगे समुदाय। इसी तरह की पूरी की पूरी पीडीएफ है और इसमें इतने सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो कि मैंने आपको बेसिक बता दिया ऊपर, ठीक है, वो तो आपको तैयार करके जाना। बाकी जो आपको अब नीचे क्वेश्चन हम स्क्रॉल कर रहे हैं देखने को मिल रहे हैं, वही सारे क्वेश्चन जो ऊपर दिए गए उन्हीं के ये लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन हैं ताकि आप दीर्घ उत्तर में भी तैयार कर सके अच्छे से, ठीक है।
हैं लगभग लगभग क्वेश्चन वही जो आपको स्क्रॉल करके अब नीचे देखने को मिल रहे हैं, लेकिन, लेकिन कुछ क्वेश्चन दो चार क्वेश्चन डिफरेंस है, बाकी वही सब है। ऊपर थोड़े शॉर्ट में थे उसका उत्तर, यहाँ पर थोड़ा लॉन्ग में है, ठीक है। तो ये पूरी पूरी पीडीएफ आपको Telegram व्हाट्सअप दोनों पे प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। तो वहाँ से इस पीडीएफ के द्वारा आप अपने एग्जाम की तैयारी कर लीजिएगा, आपको आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। आप परीक्षा देकर आइएगा तब हमें बताइएगा। और हाँ, जो भी छात्र पेपर देकर आएंगे हमें model paper, question paper WhatsApp पे प्रोवाइड करा देंगे। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Telegram और व्हाट्सअप का भी। वहाँ पर जो छात्र हमें मैसेज कर देंगे उनको ये पीडीएफ मिल जाएगी। जय हिंद।